तो दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online ADDA for study YouTube channel पर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को ONLINE ADDA FOR STUDY channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करेंगे TGT PGT 2022 की EXAM DATE के बारे में। TGT PGT परीक्षा की तारीख को लेकर यहाँ पे किस महीने आपको देखने के लिए मिल रही है। इसके अलावा अगर बात की जाए नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में, साथ ही अगर बात करें AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती को लेकर जिसके खाली पदों का ब्यौरा आया है, क्या क्या जानकारी है सारी हम कवर करते हैं। वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि जानकारी आप सभी को online ADDA FOR STUDY channel के माध्यम से सबसे पहले मिलती है। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। शुरुआत करेंगे TGT PGT 2022 की EXAM DATE के बारे में, क्योंकि EXAM DATE को लेकर अभ्यर्थी काफ़ी लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। जब TGT PGT के फॉर्म भरे गए थे ना, तभी आप सभी को संभावित तारीख देखने के लिए मिली थी कि भाई अक्टूबर के प्रथम सप्ताह के अंदर आपकी परीक्षा करवा ली जाएगी। आज आपके बीच अक्टूबर भी आ चुका है, दो दिन बाकी हैं और उसके बाद भी परीक्षा की तारीखों को लेकर अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं। और इतना लंबा इंतजार होने की सबसे बड़ी वजह ये रही कि TGT PGT भर्ती का विज्ञापन चेयरमैन के माध्यम से जारी कर दिया गया, लेकिन इस भर्ती को लेकर प्रोसेस आगे बढ़ाने के लिए उनके पास पर्याप्त संख्या में सदस्य नहीं थे। जो सदस्य थे वो सेवानिवृत्त हो गए और नए सदस्यों के बारे में क्या है वो मैं आपको बता दूं। उसके लिए शासन की ओर से यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था TGT PGT के सदस्यों के लिए। सदस्यों की नियुक्ति के संबंध में जो प्रोसेस है वो शुरू भी कर दिया गया था, आवेदन भी ले लिए गए। आवेदन लेने के बाद में अब सदस्यों की नियुक्ति को लेकर, या फिर हम यूँ कहें कि सदस्यों के चयन के लिए यहाँ पे जो प्रोसेस है वो लटका हुआ है शासन स्तर पे। जानकारी ली गई कि सदस्यों की नियुक्ति कब तक होगी, तो उन्होंने बताया कि शासन स्तर पे सदस्यों की नियुक्ति को लेकर जो प्रोसेस है पूरे तरीके से लटका हुआ है, क्योंकि अगर शासन यहाँ से सदस्यों की नियुक्ति के संबंध में अगर आदेश जारी कर देता है, जो भी यहाँ से सदस्यों की यहाँ से चयन होगा, चाहे वो 10 हो या फिर 9 हो या फिर 8 हो, उन सभी की लिस्ट यहाँ पे जारी की जाएगी शासन के माध्यम से और उसके बाद में चयन बोर्ड के अंदर 2 से 3 दिन के अंदर यहाँ से जो नियुक्तियाँ वो हो जाएंगी। लेकिन शासन इसको लेकर कोई भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है, जिसके चलते अभी तक चयन बोर्ड के अंदर नए सदस्य नहीं आए हैं। उनसे ये भी पूछा गया कि नए सदस्य कब तक आ सकते हैं, तो उन्होंने ये कहा है कि अभी इसमें लगभग 10-15 दिन लग सकते हैं, क्योंकि शासन स्तर पर जब मामला लटका होता है तो उसमें कुछ कहा नहीं जा सकता कि सरकार चाहे तो आज शाम तक नोटिफिकेशन जारी कर दे और ना जारी करे तो एक हफ्ते या 2 हफ्ते तक भी ना करे। तो ऐसे में TGT PGT भर्ती का इंतजार करने वाले अभ्यर्थियों का इंतजार थोड़ा सा और बढ़ रहा है। उसकी खास वजह यह है कि सदस्यों की नियुक्ति अभी तक नहीं हुई है, सितंबर महीना ख़त्म हो गया है। सवाल है परीक्षा की तारीखों के बारे में, तो यहाँ पे जो जानकारी देखने के लिए मिली है कि TGT PGT को लेकर आपको थोड़ा और इंतज़ार करना पड़ेगा। 15 अक्टूबर के आसपास हो सकता है कि शासन के माध्यम से सदस्यों की नियुक्ति कर दी जाए। अगर 15 अक्टूबर तक भी नहीं होती है तो फिर आप अंदाज़ा लगा लीजिए चयन बोर्ड की भर्तियां पंचवर्षीय योजना के नाम से भी जानी जाती हैं। ऐसे में 15 अक्टूबर तक लास्ट उम्मीद जताई जा रही है। अगर 15 अक्टूबर के बाद भी नियुक्तियां नहीं हुई तो फिर आगे आप सभी जानते हैं थोड़े हॉलीडे आ जाएंगे और छुट्टियां होने से TGT PGT भर्ती और भी लंबे समय के लिए लटक सकती है। लेकिन वर्तमान में जो जानकारी यहाँ से चयन बोर्ड ने दी है वो यही है कि 15 अक्टूबर तक चयन बोर्ड के अंदर नए सदस्य आ सकते हैं और 15 अक्टूबर के बाद अगर नए सदस्य आए तो इस परीक्षा को हम दिसंबर की लास्ट या फिर जनवरी में कराने के लिए कोशिश करेंगे। मतलब चयन बोर्ड का ये कहना है कि परीक्षा की तारीखों को लेकर 2023 तक भी आपको इंतजार करना पड़ सकता है। हो सकता है कि यहाँ पर TGT PGT 2022 लिखा हुआ है, आगे आपका जो एग्ज़ाम है वो 2023 में देखने के लिए मिले, क्योंकि चयन बोर्ड के अंदर सदस्य नहीं होंगे तो प्रोसेस आगे नहीं बढ़ेगा। परीक्षा के अंदर से संबंधित कार्य भी किया गया है लेकिन वो भी अधूरा लटका हुआ है। वर्तमान में जो जानकारी है वो यही है कि दिसंबर के लास्ट या फिर जनवरी में आपकी परीक्षा होगी। मुश्किल लग रहा है कि दिसंबर परीक्षा देखने के लिए मिले। चयन बोर्ड ने तो इसको लेकर दो तीन बार जानकारी भी दी है। फिलहाल TGT PGT भर्ती की परीक्षा अब 2023 में होने की संभावना है। तारीखों को लेकर जैसी कोई और अपडेट होगी सबसे पहले आपको ONLINE ADDA FOR STUDY चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। अगर आपने अभी तक परीक्षा सिटी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, वहाँ पर ही बहुत सारी जानकारी मिलती है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है तिरसठ हज़ार पदों पर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर। हाल ही में विधानसभा के अंदर बेसिक शिक्षा मंत्री ने दो बार इसके बारे में जानकारी दी कि हमारे पास पदों की संख्या कितनी खाली है। बेसिक शिक्षा मंत्री जी के माध्यम से एक लाख तीस हज़ार पदों का जो आंकड़ा है वो दिया गया, जिसमें से तिरसठ हज़ार तीन सौ पद आप जानते हैं खाली पड़े हुए हैं जूनियर के अंदर और तिरसठ हज़ार से ही ज़्यादा पद प्राथमिक के अंदर खाली हैं, जिनको सीधी भर्ती के माध्यम से भरा जाएगा। उसी के संबंध में तिरसठ हज़ार पदों पर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती विज्ञापन जारी कराने के लिए अभ्यर्थियों के माध्यम से सोशल मीडिया पर भी रणनीति बनानी शुरू कर दी गई है। जैसा कि आप सभी को नीचे देखने के लिए मिलता है हैशटैग तिरसठ हज़ार प्राथमिक शिक्षक भर्ती, जहां पे अभ्यर्थियों का कहना है कि ऐसे अभ्यर्थी जो कि आगामी समय के अंदर अगर उनके आह्वान करने पर बड़ी संख्या में लखनऊ में धरना प्रदर्शन करने के लिए तैयार हो जाएं तो आगामी कुछ ही समय में लखनऊ के अंदर तिरसठ हज़ार पदों पर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए धरना प्रदर्शन शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन ये होगा तभी जब अभ्यर्थियों की बड़ी संख्या में तिरसठ हज़ार पदों को लेकर मांग देखने के लिए मिलेगी। इसी बीच बहुत सारे छात्रों का ऐसा भी मानना है कि धरना प्रदर्शन को अभी न करवाया जाए, क्योंकि वर्तमान में यूपी डबल एस सी के माध्यम से पैट मतलब पीईटी की परीक्षा होने वाली है और पीईटी परीक्षा हो जाने के बाद में ज़्यादा बड़ी संख्या के अंदर अभ्यर्थी पहुंच सकते हैं। लेकिन अब जो भी होगा वो तो आप जानते हैं कि धरना प्रदर्शन के बाद ही देखने के लिए मिलेगा।
सरकार रिक्त पदों की जानकारी भी दे रही है। अभ्यर्थियों के पास अच्छा मौका है कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए सरकार के ऊपर दबाव बनाया जाए। कई छात्र संगठनों के माध्यम से प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर धरना प्रदर्शन करने की तैयारियां की जा रही हैं, विधानसभा को घेरने की तैयारियां की जा रही हैं, क्योंकि विपक्षी पार्टियों के माध्यम से भी सपोर्ट मिला है। आप क्या क्या कहना है कमेंट करके अवश्य बताइएगा कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए वर्तमान में धरना होना चाहिए या फिर जो परीक्षाएं आगे आने वाली हैं पीईटी, उन सभी के हो जाने के बाद में, क्योंकि बेसिक शिक्षा मंत्री जी के माध्यम से बार बार इस बात को स्वीकार किया जा रहा है कि उनके पास में वर्तमान में तिरसठ हज़ार से ज़्यादा प्राथमिक शिक्षकों के पद खाली हैं और तिरसठ हज़ार से ज़्यादा ही यहाँ पे जूनियर शिक्षकों के पद खाली हैं। इन तमाम पदों को भरने के लिए एकजुट होने की भी आवश्यकता है, क्योंकि अगर अभ्यर्थी एकजुट होकर सरकार के सामने मांग रखेंगे तो यहाँ पे आवाज़ ज़्यादा बुलंद होगी और ज़्यादा बड़ी संख्या में आपको यहाँ से सफलता देखने के लिए मिलेगी। और अगर सब कुछ ठीक रहा तो जल्दी आप सभी को तिरसठ हज़ार शिक्षक भर्ती के लिए एक बड़ा धरना प्रदर्शन भी देखने के लिए मिलेगा, जिसकी जानकारी मैं आप सभी को देता रहूँगा। फिलहाल अगर बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती के बारे में। AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती का परिणाम जारी हो जाने के बाद सचिव परीक्षा नियामक अधिकारी के माध्यम से AIDED JUNIOR को लेकर पूरा परिणाम शिक्षा निदेशालय भेज दिया गया था। दो से तीन दिनों के बाद ही मैंने कहा था कि अगले हफ्ते आप सभी को जानकारी मिल जाएगी कि आपके नोटिस जारी होने शुरू हो जाएंगे। पिछले हफ्ता रिक्त पदों को लेकर जानकारी मांगी गई थी शिक्षा निदेशालय के माध्यम से AIDED JUNIOR को लेकर। आज इसी के संबंध में जानने का प्रयास हुआ कि जो रिक्त पदों की जानकारी मांगी थी उनका रिक्त पदों का ब्यौरा आ गया है या फिर नहीं। तो उन्होंने बताया है कि AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती को लेकर जो ब्यौरा मांगा गया था वो हमें प्राप्त हो चुका है, लेकिन उन्होंने एक जानकारी और दी है कि कुछ विद्यालय अभी ऐसे हैं या फिर कुछ ज़िले ऐसे हैं जिनके माध्यम से अभी पूरी जानकारी नहीं भेजी गई है। तो ऐसे में जब तक उनके माध्यम से डाटा नहीं दे दिया जाता तब तक वो यहाँ पे उस डाटा को रिवील नहीं करेंगे। उनसे ये भी पूछा गया कि जो पाँच हज़ार पदों की जानकारी देखने के लिए मिला करती थी, क्या पदों की संख्या इतनी है? तो अधिकारियों ने कहा है कि अभी डाटा के बारे में कुछ नहीं कह सकते क्योंकि कई जिलों के माध्यम से डाटा नहीं भेजा गया है। जैसे ही डाटा मिलता है उसके बाद में डाटा को यहाँ से मिलाया जाएगा पुराने अधियाचन से और फिर उसके बाद में रिक्त पदों की जानकारी दी जाएगी। तो मतलब ये है कि AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती को लेकर जो रिक्त पदों का डाटा था वो मिल चुका है, कुछ जिलों के माध्यम से नहीं भेजा गया है। हो सकता है कि एक पत्र जारी किया जाए या फिर एक से दो दिनों के अंदर भेज दिया जाएगा। लेकिन जो पाँच हज़ार शिक्षक भर्ती की मांग की जा रही थी उसको लेकर अभी भी अधिकारी कुछ बोलते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं। हालांकि मैंने तो आपको कई बार कहा भी था कि पाँच हज़ार पदों पर भर्ती तभी हो सकती है जब शासन की तरफ से यहाँ पे इसको लेकर आदेश दिया जाए। अब हाल ही में जो डाटा मांगा गया है क्या उसके अंदर पदों की संख्या बढ़ी है, इसको लेकर जानकारी मैं आपको एक से दो दिनों में दे दूंगा। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।